Tula Rashi वालों का आने वाला तीन दिन यानी कि 10 फरवरी, 11 फरवरी एवं 12 फरवरी का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 10 फरवरी, 11 फरवरी एवं 12 फरवरी के पंचांग के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं 10 फरवरी 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है चतुर्दशी, नक्षत्र है उत्तराषाढ़ा, पक्ष है कृष्ण पक्ष, दिन है बुधवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है सात बज के तीन मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के सात मिनट में। ऋतु है शिशिर। आज का दिन काल है ग्यारह घंटे तीन मिनट सत्रह सेकंड का। महीना है माघ। आज के दिन शुभ समय नहीं है, अशुभ समय शुरू होता है बारह बज के दस मिनट पीएम से बारह बज के पचपन मिनट पीएम तक। राहु काल शुरू होता है बारह बज के पैंतीस मिनट पीएम से एक बज के अंठावन मिनट पीएम तक। दिशाशूल है उत्तर दिशा की ओर। इसके बाद है 11 फरवरी 2021 का पंचांग। आज तिथि है अमावस्या, नक्षत्र है श्रवण, दिन है गुरुवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है सात बज के तीन मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के आठ मिनट में। आज का दिन काल है ग्यारह घंटे चार मिनट पचास सेकंड का। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बज के तेरह मिनट पीएम से बारह बज के पचपन मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है दस बज के चौवालीस मिनट एएम से ग्यारह बज के उनतीस मिनट एएम तक। राहु काल शुरू होता है एक बज के अंठावन मिनट पीएम से तीन बज के इक्कीस मिनट पीएम तक। दिशाशूल है दक्षिण दिशा की ओर। इसके बाद है 12 फरवरी 2021 का पंचांग। आज तिथि है प्रतिपदा, दिन है शुक्रवार।
आज का दिन काल है ग्यारह घंटे छः मिनट बीस सेकंड का। आज के दिन अशुभ समय शुरू होता है बारह बज के पंद्रह मिनट पीएम से बारह बज के पचास मिनट पीएम तक। अशुभ समय शुरू होता है नौ बज के पंद्रह मिनट एएम से दस बजे एएम तक। राहु काल शुरू होता है ग्यारह बज के बारह मिनट एएम से बारह बज के पैंतीस मिनट पीएम तक। दिशाशूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था आपके आने वाले तीन दिनों का पंचांग।
मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके कामकाज, आपके व्यापार व्यवसाय के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने व्यापार, अपने व्यवसाय में कोई भी परिवर्तन, कोई भी बदलाव करना चाहते हैं तो बदलाव करते समय जल्दीबाजी करने से आपको बचना होगा, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं, जल्दीबाजी में यदि आप कोई भी बदलाव करते हैं तो आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। वैसे आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। आने वाले तीन दिनों में किसी छोटी मोटी बातों के कारण आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के साथ आपका नोक झोंक होगा, लेकिन आने वाले समय में नोक झोंक करने से, बहस करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके प्रेम संबंध में परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। वैसे आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार की बात करें तो आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके घर वालों का साथ, आपके घर वालों का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। घर वालों के साथ इनके सपोर्ट के कारण आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका एवं भाग्यशाली रंग क्या होगा।
मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। अपने पूजा पाठ से आपको भगवान विष्णु को खुश करना होगा। यदि आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला तीन दिन बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है भूरा एवं सलेटी। तो यही था आपके आने वाले तीन दिनों का राशिफल। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।